Student, class 7, chapter number 2, nutrition in animals. Today we will discuss about the topic of main holozoic nutrition. आज हम पढ़ेंगे होलोजोइक न्यूट्रिशन क्या होता है, पर ये मैंने पिछले चैप्टर में बता दिया। देखो, हमने पढ़ा था उस चैप्टर में ऑटोट्रॉफ और हिटरोट्रॉफ। ऑटोट्रॉफ तो आपको पता चल ही गया, जो ग्रीन प्लांट अपना फूड खुद प्रिपेयर करते हैं उसको हम ऑटोट्रॉफ कहते हैं। हिटरोट्रॉफ किसे कहते हैं? जो अपना जो अपना फूड खुद प्रिपेयर नहीं कर सकते, वो किस पे डिपेंड होते हैं? प्लांट्स या अदर एनिमल्स पे डिपेंड होते हैं। तो इसमें हम पढ़ेंगे होलोजोइक न्यूट्रिशन भी वही सेम बात होती है, जो एनिमल्स नॉन ग्रीन प्लांट है वो होलोजोइक न्यूट्रिशन में आएंगे। क्यों? क्योंकि वो फूड अपना खुद प्रिपेयर नहीं करते, वो किस पे डिपेंड होंगे? ग्रीन प्लांट्स या एनिमल्स पे। तो इस टाइप की न्यूट्रिशन को कहते हैं होलोजोइक। होलोजोइक न्यूट्रिशन का मतलब जो फूड खुद प्रिपेयर नहीं करते, वो किस पे डिपेंड होते हैं? अदर एनिमल्स पे डिपेंड होते हैं। आज हम पढ़ेंगे न्यूट्रिशन इन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। देखो, हमारी जो पूरी बॉडी है वो आपको पता है किससे बनी होती है? छोटी छोटी सेल से बनी होती है। किससे बनी होती है? सेल से। तो याद रखना, हमारी पूरी बॉडी किससे बनी होती है? सेल से, छोटी छोटी कोशिका से बनी होती है। तो यूनिसेलुलर का मतलब क्या होता है? यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म किसे कहते हैं? जिन ऑर्गेनिज्म की बॉडी पूरी एक सेल से बनी होती है, जिन ऑर्गेनिज्म की बॉडी पूरे एक सेल से बनी होती है उसको हम यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म कहते हैं। आपने सुना होगा मल्टी सेलुलर। ह्यूमन क्या है? मल्टी सेलुलर क्यों है? क्योंकि हमारी जो पूरी बॉडी है वो बहुत सारी मैनी सेल से, मिलियन बिलियन सेल से बनी होती है। पर कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म भी होती है जिनकी बॉडी पूरी एक सेल से बनी होती है, उसको हम कहते हैं यूनिसेलुलर माइक्रो ऑर्गेनिज्म। जैसे अमीबा। अमीबा एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है। यूनिसेलुलर का मतलब इसकी पूरी बॉडी एक सेल से बनी होती है। It eat microscopic plants and animals that float in water. ये क्या करता है? छोटे छोटे माइक्रोस्कोपिक प्लांट्स और एनिमल्स को खाता है, जो पानी के ऊपर तैरते रहते हैं ना, छोटे छोटे प्लांट, छोटे छोटे एनिमल्स, उनको क्या करता है? ये ईट करता है। An amoeba ingest food by using pseudopodia. Main खास बात है कि अमीबा की कोई शेप नहीं होती, इरेगुलर शेप होती है। ये क्या करता है? अमीबा अपनी शेप को थोड़ा बढ़ा लेता है, मतलब सूडोपोडिया का मतलब ये नकली पैर लगाता है। क्या लगाता है? नकली पैर। तो अमीबा क्या है? फूड को इंजेस्ट, फूड को खाने के लिए सूडोपोडिया का यूज करता है। ये अपनी शेप को थोड़ा सा आगे बढ़ा लेता है, इसको हम कहते हैं सूडोपोडिया, मतलब एक प्रकार से नकली पैर लगाता है। When a food particle come near an amoeba ingest food particle by surrounding its with pseudopodia. क्या होता है? जब भी अमीबा के पास कोई फूड आएगा तो क्या करेगा? जो भी फूड पार्टिकल्स है वो नकली पैरों से घेर के अंदर की तरफ क्या कर लेगा? इसको डाइजेस्ट कर लेगा। ध्यान से सुनो, अमीबा एक यूनिसेलुलर, इसकी पूरी बॉडी एक सेल से बनी होती है और ये छोटे छोटे प्लांट्स और एनिमल्स को खाता है। और अमीबा क्या है? फूड को खाने के लिए नकली पैर लगाता है। फिर ये जैसे ही फूड पार्टिकल्स अमीबा के पास आएगा तो भोजन के छोटे छोटे पार्टिकल को नकली पैरों से घेर कर अंदर की तरफ डाइजेस्ट कर लेगा। फिर सूडोपोडिया क्या करेगा? एक छोटी सी कैविटी बनाएगा उस छोटी सी कैविटी को क्या कहते हैं हम? फ़ूड वैक्यूल। इस फ़ूड वैक्यूल्स की हेल्प से क्या है, ये फ़ूड को अंदर की तरफ़ डाइजेस्ट कर लेता है। ये फ़ूड वैक्यूल क्या करेगा, जितना भी बड़ा पार्टिकल्स है उसको छोटे छोटे पार्टिकल में ब्रेक डाउन कर देगा। फिर क्या है, उससे क्या है, उसके बाद में क्या होता है कि पहले ध्यान से एक बार और देख लो क्या करेगा। सबसे पहले जैसे ही अमीबा को फ़ूड दिखाई देगा, अमीबा क्या करेगा, नकली पैर लगाएगा। नकली पैर से क्या है, इस फ़ूड पार्टिकल को अंदर की तरफ़ डाइजेस्ट करने की सोचेगा, इंजेस्ट ले जाने की कोशिश करेगा। उसके बाद में क्या करेगा, ये ये अपनी बॉडी के अंदर एक फ़ूड वैक्यूल बनाता है, एक छोटी सी कैविटी बनाएगा, उसको फ़ूड वैक्यूल। इस फ़ूड वैक्यूल की हेल्प से क्या करेगा, ये इस जितना भी फ़ूड को डाइजेस्ट कर लेगा। डाइजेस्ट करने के बाद में क्या है, फ़ूड वैक्यूल क्या करेगा, बड़े उसने बड़ा पार्टिकल लिया, बड़े बड़े पार्टिकल को छोटे छोटे पार्टिकल में क्या कर देगा, कन्वर्ट। और जितना भी अनडाइजेस्टेड का मतलब क्या है, ये वेस्ट मटेरियल को भी क्या है अपनी बॉडी से बाहर निकालता है। जिस तरह से ये भोजन को लेता है उसी तरह वेस्ट मटेरियल को भी अपनी बॉडी से बाहर निकाल देता है। तो एसिमिलेशन, इजेशन, देखो इंजेशन का मतलब तो क्या होता है कि इंजेशन का मतलब फूड पार्टिकल को अंदर लिया इसने, और इजेशन का मतलब इसने जितना भी फूड पार्टिकल है वेस्ट बच गया था उसको वेस्ट को क्या है बाहर निकाल दिया, उसको कहते हैं इजेशन। ठीक है, जब वेस्ट को बाहर निकालना, डाइजेशन के बाद में वेस्ट को बाहर निकालना, उसको कहते हैं इजेशन। तो अमीबा एक, अमीबा की पूरी बॉडी किससे बनी होती है, एक सेल से बनी होती है। क्या खाता है ये, प्लांट्स और एनिमल्स। फिर क्या है, ये फूड को लेने के लिए क्या बनाता है, नकली पैर। अब ये क्या है, जैसे ही फूड पार्टिकल्स क्या आएगा, पास में आएगा अमीबा, तो नकली पैरों से घेर के उसको क्या करेगा, अपने अंदर इंजेस्ट करने की कोशिश करेगा। फिर ये अपनी बॉडी के अंदर क्या है, सूडोपोडिया एक छोटी सी कैविटी बनाता है, उसको बोलते हैं फूड वैक्यूल। ये फूड वैक्यूल क्या करेगा, फूड को डाइजेस्ट करेगा। जितने भी उसने फूड का पार्टिकल्स लिया था, बड़ा पार्टिकल था, उसको छोटे छोटे पार्टिकल में ब्रेक डाउन करेगा, फिर जाके उससे एनर्जी मिल जाएगी। उसके बाद में जितना भी डाइजेस्ट करने के बाद में जितना भी वेस्ट बचा है उसको क्या अपनी बॉडी से बाहर रिमूव कर देगी। थैंक्स.